जाहिन दोस्तों तो आज हम देखेंगे आज बस सेट नंबर 94 को यानि के बस हम आज दस को देखेंगे तो यहाँ पर आप वीडियो को पॉस करके question को attempt कर सकते हैं पहला question कहता है इफ एनी political party gets recognized as a national party which of the following benefits will it get तो दोस्तों यहाँ पर कहा है कि national party आपने देखा हुआ कि जो हमारे election commission of india यह क्या है कि कुछ political party को दरज़ा देते हैं किसी को national party का दरज़ा दिया जाता है किसी को state party का दरज़ा दिया जाता है तो यहाँ पर कहा है कि यह national party के बारे में बात कर रहा है और यहाँ पर क्या क्या benefit मिलते हैं तो यहाँ पर कहें कि बहुत सारे benefit मिलते हैं तो यहाँ पर benefits की क्या है list लंबी है तो यहाँ पर हम options को देखके इन question को solve करेंगे तो पहला कहता है only one proposer is required to file a nomination तो दोस्तो आप ऐसे समझो जो national party है अगर कोई एक party वो national party बन जाती है तो यहाँ पर कहें कि जब भी वो अपना nomination के लिए जाता है कोई भी अगर वहाँ उसका candidate है तो यहाँ पर कहें कि उसको एक proposer की जरूरत होती है तो यहाँ पर यह statement बिल्कुल ठीक हो जाएगी और अगर आप बात करोगे कोई recognized party यानि कि unrecognized party तो यहाँ उस case में क्या होता है कि उसको 10 लोगों की जरूरत होती है यानि कि एक तरीके से proposer की यानि कि जब वो nomination के लिए जाएगा तो 10 लोगों का उसका support होना चाहिए तो यह कि benefit मिलता है second कहता है two sets of electoral roles free of course by the election commission of India suppose करो जैसे यह क्या है इंडिया का map हो गया अब मैं यहाँ बात करूँगा जैसे UP state है और UP state के अंदर में क्या है आप ऐसे समझो यहाँ पर गाजियाबाद क्या है यहाँ पर एक constituency है तो इस गाजियाबाद के अंदर में जितने भी electoral roles होंगे यानि कि जितने भी लोग होंगे जो vote डालने के लिए जाएंगे तो वो जो list होगी ना ऐसी दो list उसको दी जाएगे तो यहाँ पर यह भी statement ठीक है तो यहाँ पर याद रखना दो set दिये जाते है थर्ड कहता है receive land or building from the government to establish their party office तो यह statement भी ठीक है यानि कि कोई national party होती है जैसे bjp, congress तो यहाँ पर कहें कि सरकार यहाँ पर एक जमीन देती है उनको कि वो अपने party का office बना सकते है यानि कि यह मिलता है इनको तो यह भी ठीक है election symbol of that party can not be used by any other political party in polls across India तो यह statement भी ठीक है जैसे bjp के बात करोगे तो यहाँ पर कहें कमल का fool है congress के बारे में बात करोगे तो यहाँ पर कहें यह हाथ बना रखा है तो यब यह national party जब बन चुकी है तो अब इन symbol को इनके अलावा कोई और use नहीं कर सकता है भले ही यहाँ पर कोई individual candidate ही क्यों ना लड़ रहा हो तो यहाँ पर कहें कि यह ना reserve हो जाता है symbol इनके लिए तो यहाँ पर जो हमारी चारो statement ठीक होगी यानि कि यह सारे benefit जो national party को मिलते हैं next question की बात करते है क्या था consider the following statement regarding the comptroller and auditor general of India तो दोस्तों यहाँ पर यह CAG के बारे में बात कर रहा है तो आपको पता है जो CAG यह क्या है हमारी constitutional post है और इसके अंदर में जो हमारे articles है वो 148 से लेकर करके 151 के बीच में हमको देखने को मिलते हैं तो यहाँ पर कहता है कि he assist the public account committee of the parliament जो दोस्तों यह statement ठीक है अब मैंने आपको इससे पहले वाले lecture में बता था Parliamentary committee के बारे में तो आपको पता कि Parliamentary committee कितने टाइप कि होती है यह दो टाइप कि होती है तो एक होती है Permanent committee दूसरी होती होती है temporary committee इस permanent committee के अंदर मैंने आपको बता था ये 6 types की होती है, तो अब यहाँ पर क्याएगी, जब 6 types की होती है, तो यहाँ पर जो सबसे number 1 committee होती है, वो होती है financial committee, यह financial committee तीन type की होती है, सबसे पहले आती है public account committee, इसके अंदर में आप देखोगे total 22 members होते हैं, 22 में से आप यहाँ पर देखोगे कि 15 members होते हैं, लोग सबा होते हैं यहां पर राज्य सभा के ऐसे फिर जो second committee होती है इसके अंदर में वो होती है estimate committee इसके अंदर में total 30 member होते हैं तो 30 member होते हैं सारे के सारे लोग सभा से इसके अंदर में होते हैं और जो पहली वालिया यानि के public अकाउंट कमेटी है ना तो इसी के अंदर में क्या होता है CAG होता है CAG क्या करते है help वगेरा करते हैं इसके अंदर में तो यह कह रहा है कि जो हमारे CAG है वो assist करते हैं पब्लिक अकाउंट कमेटी आफ दी पार्लियमेंट को तो यह statement हमारी बिल्कुल ठीक हो जाएगी second कहता है his salary is equal to that office judge of the supreme court यह भी बिल्कुल ठीक है he can be removed by the president only in accordance with the procedure mentioned in the constitution तो यह statement भी हमारी बिल्कुल ठीक है आपको पता है जैसे अगर इनको remove करना तो resolution लाना पड़ता पार्लियमेंट के लिए हमने कई बार देखा है फिर उसके बाद में कहा है president इनको remove कर देता है जब यह pass हो जाता पार्लियमेंट से तो यहाँ पर हमारी तीनो statement correct हो जाएगी third question कहता which of the following languages were added through an amendment to the 8th schedule of the Indian constitution तो दोस्तों यह 8th schedule के बारे में बात कर रहा है आपको पता हमारे इंडियन constitution में कितने schedule से total 12 schedule से और इन 12 schedule में से जो हमारा 8th वाला schedule है यानि कि यह हमको किसके बारे में बताता है तो जब यहाँ पर देखोगी कि आप ऐसे देखो 1950 में देखो और आज 2023 चला है तो जब 1950 में हमारा constitution बनकर तयार हो चुका था बिल्कुल commence हो चुका था तो उस टाइम पर हमारे total 14 languages को recognize करा गया था यानि कि हमारे 8th schedule में 14 languages थी लेकिन आज 2023 के बारे में बात करोगे तो total 22 languages ह हमारे इसके अंदर में देखने को मिलते है लेकिन यहाँ पर एक exception है यहाँ पर जो English language है न वो हमारी 8th schedule के अंदर में नहीं है तो यह कि इंपोर्टेंट पॉइंट है तो यहाँ पर कहा रहा है कि इसको इन में से कौन सी language इसको हमने add करा था amendment के द्वारा संथली, सिंधी, म मैथली, कौन कनी तो यहाँ पर कहें कि आपको याद करनी पड़ेंगी इसके कोई trick नहीं है तो एक बार आप पढ़ लोगे तो आपको पता लग जाएगी कौन कौन सी languages हमारे इसके अंदर में है तो याद रखना English जो है इस 22 languages के अंदर में नहीं है तो हमारा जो answer होगा यह में बाचित करी जा रहे है तो आप यह देखो कि जैसे इंडिया में क्या है कि बहुत बड़ी company वगेरा है सरकारी company की बात करते हैं सरकार की PSU के बारे में तो अब suppose करो सरकार ने fund यहाँ पर provide कर दिया अब जब fund provide कर दिया हमारे हम मतलब कोई scheme निकाली उसको implement करने के लिए तो ground level पर वो कितना implement हुआ है और paperwork में कितना उन्होंने company ने दिखाया है तो यानिके actual में कितना हुआ है और सरकार ने कितना दिया है तो यानिके उसको check करने के लिए यहाँ पर audit करा ही जाती है तो यहाँ पर इसके बारे में बात कर रहा है social audit के बारे में तो कह रहा है कि ज आप ऐसे समझो, कि जो social audit के लिए कोई भी हो सकता है, यह government के employees हो सकता है, कोई government के corporations होता है, कोई expertise हो सकता है, तो इस social audit के अंदर में बहुत सारे लोग हो सकता है, तो यहाँ पर क्या है, कोई भी company है ना, उस company के अंदर में कोई भी financial data हो, यहाँ फिर non financial resources हो, तो उसकी जाज प रखना financial resources हो, यह फिर non financial resources हो, दोनों को count करा जाता है, social audit के जरिये तो यह statement ठीक है, second कहता है, social audits were given statutory status for the first time under the महात्मा गांधी national rural employment guarantee act 2005, तो दोस्तों यह statement भी ठीक है, तो आपने देखा, 2005 में क्या है, मन्रेगा लाया जाता है, हमारे मनमोहन जी की सरकार के द्वारा, तो यह लोने क्या घरा, यह scheme लिया है, तो यहाँ पर क्या है कि यह fund निकाला इसके अंदर में, तो यहाँ पर क्या है कि scheme से निकाली और यहाँ पर कितना implement करा जा रहा है, agency के द्वारा, उसको check out करने के लिए, उस time पर क्या है, यह social audit को यहाँ पर पहली बार statutory status का दर्जा दे दिय यह तो यह बिल्कुल factual question है, तो यहाँ पर यह statement correct है, तो हमारा जो answer होगा, यानि के दोनों statement correct हो जाएगी, next question कहता है, as per the provisions of the consumer protection act 2019, consider the following statement, तो दोस्तों यह very very important लगा लो, क्योंकि क्या है कि इसमें, हम जैसे जो consumer होते हैं, हमको protect करने के लिए, सरकार बहुत सारे steps लेती है, भी आपने देखा, consumer protection act हो गया, 2019 का अभी 2020 में कुछ amendment वगेरा लेकर करके आये थे, इसके अंदर में, तो यहाँ पर कहता है कि जो central consumer protection authority है, under the act, can suomoto inquire and investigate violation of consumer right, तो यह statement ठीक है, suppose करो, आप क्या है, आप कुछ समान लेने गए, suppose करो, आप Colgate लेने जाते हो, कोई आपके nearby shop प तो आप क्या कर सकते हो, उसको पर case वगेरा कर सकते हो, consumer court में जा करके, तो यहाँ पर क्या है कि सरकार का उदेश्य यह है, कि जो हम consumer है, जो हम चीजों को consume करते हैं, एक तो क्या है कि यह हमको बचाता है, इन सारे fraud वगेरा से, तो यह क्या है, हमको protect करने की बात करता है, इसके तो यहाँ पर वो देख सकते हैं और यहाँ पर याद रखना एक important point यह है कि अगर आपको complain करनी है तो यहाँ पर आपको fees देनी होगी यह very important point है second कहता कि आप person who avails services for any commercial purposes is not considered a consumer so दोस्तों यह statement हमारी ठीक है suppose करो आप क्या हो आप एक X आदमी हो यानि कि आप एक X हो ठीक है तो अब यहाँ पर कहें कि आपने क्या करा इस्टील ली अब इस्टील का क्या करा आपने raw material का यहाँ पर use करा अगर आप इसको अपने purpose के लिए खुद के लिए यूज करते हो तब आप कहलाओगे यहाँ पर consumer लेकिन अगर आप इसको इस टील को क्या करते हो एक तरीके से intermediate goods के लिए use करते हो फिर बाद में क्या करते हो यहाँ पर इसको commercialize करते हो यानि कि अपने आपको profit दिलाने के लिए करते हो तो याद रख लेना जब भी word आ जाएगा commercialization तो जब commercialization की बात होगी तो उस time पर क्या है हम consumer category के अंदर में नहीं आएंगे तो यहाँ पर यही कह रहा है कि आप person who avails services for any commercial purpose is not considered a consumer तो यह statement बिल्कुल ठीक हो जाएगी थर्ड कहता है complaints with the national commission are filed free of cost यह statement गलत है यहाँ पर पैसे लगते हैं अगर कोई complaint file करता है तो तो यहाँ पर क्या हमारा answer हो जाएगा B यानिक हमारी शुरू की दो statement करेक्ट है next question की बात करते कहता है with reference to the one nation one ration card program consider the following statement तो दोस्तों यहाँ पर आप देखो आपने देखा है कि बहुत सारी चीजे चल रहे है इंडिया के अंदर में one nation one ration card तो इस तरीके से कहा है कि one nation one tax one nation one ration card तो ऐसे कहा है कि बहुत सारी चीजे यह इस तरीके से चल रहे है तो अब द मिस्ट्री के अंदर में आता आप इस तरीके से याद रखना तो अब यहां पर कहा है कि जो हमारा national food security act है 2013 का तो यहां पर कहा है यह subsidized food provide कर तो आपने देखा होगा इसके अंदर में rural area को भी cover करता है urban area को भी cover करता है तो जो rural area की population है न वो 75% population को खाना मिलता है और urban area की 50% population population को यहां पर खाना मिलता है यानिके यह इतनी population को cover करता है और इसके अंदर में 81 करोड beneficiary beneficiary क्या है यहां पर subsidized group में क्या है food provide करते है तो याद रखना जितने भी राशन card holders है सारे के सारे eligible हैं यानिके जितने लोगों के पास में राशन कार्ड होगा वो इसके तहत में क्या है subsidized food ले सकते है वन राशन कार्ड के तहत में तो अब यहां पर ऐसे समझो को यूपी का बंदा है तो यूपी का बंदा अगर कोई नोकरी करने के लिए कहां पर गया है कि जो fair shop होती है वो महाराष्टा से उठा सकता है तो all India में वो कहीं पर भी रहे तो यहां पर वो उससे benefit उठा सकता है अब यहां पर statement को पढ़ेंगे कहता है the families coming under the category of below poverty line only are eligible under the program सो दोस्तों यहां पर यह जो word आते है न only बिलकुल याद रखना यही खतननाक word होते हैं तो य statement हो जाएगी गलत अब यहां पर आप याद रखना जिन लोगों के पास में राशन कार्ड है वो eligible है poverty line का कोई मतलब नहीं है इसके अंदर में second कहता awesome is the first state to implement the program यह भी statement गलत हो जाएगी तो यहां पर आप ऐसे समझो जैसे यह इंडिया का map हो गया तो एक यहां पर गुजर time is an endeavor of the ministry of labor and employment to empower the migrant labor population यह भी statement गलत है यहां पर कह रहा है ministry of labor दोस्तों ministry of labor नहीं food वाल आईगी तो यहां पर कहें कि हमारी तीनों statement गलत है तो यहांने कि none of the statement हमारी correct होगी next question कहता है consider the following statement with respect to the tribunals in India तो दोस्तों यह बहुत easy question है आप ऐसे समझो जैसे इसको फिर सा आप ऐसे compare करो 1950 और आज 2023 चल रहा है है ना तो इस चीज़ से आप compare करोगे तो आपको कई बार बताया गया कि जो हमारे total parts थे 1950 में total 22 parts हुआ करते थे 2023 आज है तो हमारे constitution में total 25 parts हमको देखने को मिलते हैं तो अब यहां पर कहें कि tribunals के बारे में बात कर रहा है तो यह जो total 25 parts है ना त 1976 में add करा गया तो अब यहां पर कहें कि पहली बात तो important यह होई और यहां पर दो articles को add on करा गया 323 A 323 B तो याद रखना यह जो tribunals word है ना हमारे constitution में यानिके question ऐसे पूछा जा सकता है कि क्या यह original constitution में mention था तो यह नहीं था तो यह कब आता यह 42nd amendment 1976 में यह tribunals आता है तो यहां पर कहें कि आप ऐसे समझो यह जो हमारा इंडिया है ना यहां पर तीन लेवल पर काम होता है सबसे पहले आप देखोगे central government होती है उसके नीचे आप देखोगे state government होती है फिर आप ऐसे समझो state के अंदर में क्या आते है district आते है तो यहां पर कहें कि यह three tier level पर काम कर तो दोस्तों यहां पर यह गलत हो जाएगा यह original constitution में नहीं था इसको add-on करा गया तो आप क्या करना जो हमारे टोटल 25 पार्ट से ना इन 25 पार्ट के लिस्ट बनाना और आप यह इन लिस्ट में देखना की कौन से पार्ट हमारे original constitution में थे और कौन से पार्ट को बाद में amendment करके यानि के पार्लेमेंट के act के द्वारा लाया गया second क्या था पार्लेमेंट is empowered to establish tribunals for the adjudication of disputes related to public services of local bodies तो दोस्तों यह statement हमारी ठीक हो जाएगी यानि के पार्लेमेंट के पास में power है वो tribunals को बना सकती है अगर कोई भी dispute वगरा आ जाता है जो public services यानि के जो सरकार हमको service provide करती है local level पर तो यह जो local level वर्ड है आप यहाँ पर सोचना है district के बारे में बात कर रहा ठीक है तो यह statement ठीक है तो इसमें से कहता है कि इसमें से कौन सी statement correct नहीं है तो हमारी पहली statement correct नहीं है तो हमारा जो answer हो जाएगा वो इसमें one हो जाएगा next question कहता है consider the following statement with respect to national achievement survey दोस्तों बहुत important question है यह education से related है तो अभी आपने देखा कि हमारे पास में क्या है Acer report आई थी तो Acer report कौन इसको launch करता है जो एक NGO है जिसका नाम है प्रथम यहाँ पर यह report करता है और यहाँ पर इसने बता है कि कैसे COVID pandemic के बाद में private tutions की मतलब बच्चे बच्चे जो है private tutions में ज्यादा admission लेते हैं सरकारी स्कोलों में admission ज्यादा हुए बच्चों के पास में mobile क्या है वो double हुए तो यह सारी report अभी Acer ने बता ही और अभी मैंने आपको vision और insights के current affairs में भी बता आता कि कैसे Acer की यह जो NGO अंदर में report की तो याद रखना दो important report मानी जाती है तो यह जो Acer report है annual survey on education report तो Acer report यह कोन करता है जो NGO है प्रथम इसके द्वारा यहाँ पर निकाली जाती है तो यह very important है दूसरी जब education report के बारे में बात होगी national achievement survey तो यह किसके द्वारा निकाला जाता है ministry of education इसकी मतलब ऐ ministry of education के अंदर में आता है और यह survey को कौन conduct करता है CVSC conduct करता है तो यह दोनों बहुत important हो जाती है यह Acer report समझो और यह national achievement survey report समझो अब यहाँ पर क्या होता है दो point इसके अंदर में फिर से important होता है तो अब यहाँ पर क्या होता है जो इसके household survey लिया जाता है यानिके इसके जो NGO इसके बंदे होते हैं यह घरों में जाकर के survey लेते हैं और यह जो national achievement survey है यह क्या करता है schools के अंदर में बच्चों का survey लेता है तो यहाँ पर जैसे कुछ school classes के बच्चे जैसे third class, fifth class, eighth class, tenth class इस तरीके से क्या है survey लिया जाता है तो यहाँ पर आप बात करेंगे इसकी तो यह comprehensive evaluation survey of student learning competencies at higher secondary and graduation level तो दोस्तों यह statement गलत हो जाएगी यहाँ पर क्या है कि यह higher secondary or graduation level पर नहीं लेता बलकि यह classes के उसमें क्या है survey लेता थी third, fifth, eighth, tenth ऐसे second कहता it is conducted annually by नितियायोग बिल्कुल गलत हो जाएगा education के बारे में बात कर रहा है तो हमारी ministry of education है और इसके अंदर में भी cbsc हाँ पर survey को conduct करता है थर्ड कहता है like the annual status of education report यानि कि एसर report के बारे में बात कर रहा है कहता है it is a household survey तो दोस्तों यहाँ पर क्या है यह statement गलत हो जाएगी यह वाली भी अब देखो दोनों ध्यान से सुनना जो फर्क है वो एसर report के अंदर में क्या होता है यहाँ पर और जो हमारी ministry of education वाली स्कूल के अंदर में जाता है तो यहाँ पर जो correct statement कोई भी नहीं होगी हमारा answer इसमें d यानिके none हो जाएगा next question की बात करते कहता है consider the following statement with respect to national legal services authority यानिके नालसा तो दोस्तों आपने देखा होगा कि नालसा क्या है इसको बनाए गया था आप ऐसे उनको provide करता जो बच्ची होते हैं यानिके जब तक वो 18 साल के नहीं हो जाते तब यहाँ पर फिरी में service provide कराता है women's अब यहाँ पर ऐसे समझे ना women's चाहे उसकी कास्ट कुछ भी हो उसकी income कितनी भी कुछ ना कुछ भी हो चाहे अमीर हो गरीब हो यानिके women's को भी यहाँ यहाँ पर free legal service provide करा ही जाती है तो यहाँ पर कहीं कि आपने यह थोड़ा सा basic जाना तो अब और इसी के अंदर में क्या है आपने देखा होगा कि लोग अदालत को बनाया गया था और लोग अदालत का decision क्या होता है यह final होता और binding होता है दोनों party के उपर में और यहाँ पर याद रखना लोग अदालत के अंदर में appeal नहीं कर सकते हैं हम मतलब appeal कहीं पर भी नहीं कर सकते हैं High Court Supreme Court कहीं पर भी नहीं कर सकते हैं दोनों party को decision को मानना होता है यानि कि इसका जो decision होता है वो binding होता है तो क्याता है कि और इसके अंदर में क्याता है कि it disburses funds to state legal service authority to implement legal aid programs तो यह statement ठीक है जो हमारा national legal service authority है इसके अंदर में एक fund बनाया हुआ है यानि के पैसा डाला जाएगा इस fund के अंदर में और यहाँ पर जो भी legal services के लिए जो भी किसी को help करना है तो इस fund से दिया जाता है state government कहलो या फिर जो भी सरकारी authority है उनको second कहता it provides women to free legal aid irrespective of their income और financial status तो यह statement भी हमारी correct हो जाएगी यानिके दोनों statement हमारी correct है last question पड़ेंगे कहता consider the following statement regarding the enforcement direct rates तो दोस्तों यहाँ पर क्या यह ED के बारे में बात कर रहा है तो ऐसे समझो 1956 का time period था तो यह जो year है ना 1956 यह बहुत important है इस 1956 में आपने देखा इंडिया को क्या है 14 state और 6 union territory में बा provision देखोगे इसके अंदर में कहा है कि आप और भी amendment देखोगे तो यहाँ पर एक provision क्या है यहाँ पर ED का गठन भी करा जाता है तो ऐसे कहीं कि कुछ point याद रखना हो सकता है कहीं पूछ लेकि 1950 के decade में क्या-क्या quality के अंदर में decisions लिए गए थे तो अब यहाँ पर देखो ED क तो कब बनाए गया था 1956 में बनाए गया था enforcement डारेक्टरेट तो यहाँ पर कहा रहा कि it is a statutory body तो दोस्तों यहाँ तक तो statement हमको बिल्कुल ठीक लगती है क्योंकि एक्ट के जरिये बनाई गई थी पार्लेमेंट के जरिये तो वह statutory body हो गई कहता है established under the prevention of money laundering act तो दोस्तों य है second क्या था an enforcement direct rate investigating officer can arrest and accused without prior intimation तो यह statement भी ठीक है आप ऐसे समझो एक तरफ क्या है हमारी police हो गई दूसरी तरह हो गई हमारी ED तो जो ED है ना अगर कहीं देखो ED का काम क्या होता जब भी economic यानिके कहीं पर भी पैसे के बारे में बात होगी पैसे के बारे में कहीं पर fraud होगा के अंदर में कई money laundering होगी या फिर terrorist financing वगयरा होगी तो कई पर भी money laundering के बारे में बात होगी वहाँ पर ED आएगी तो ED के पास में ज्यादा power होती है तो याद रखना police जब भी investigation करती है पहले FIR करती है उसके बाद में investigation करती है लेकिन जो ED है ना इसके अंदर में ECIR report बोला IO होता है ना वो किसी को भी arrest कर सकता और याद रखना कोई भी government हो या फिर कोई भी politician हो बिना notice के भी उसको क्या है अगर money laundering का case लगा दिया जाए तो यहाँ पर समन कर सकता है ED तो ED के आथ में बहुत बड़ी power होती है तो यह second statement में यही कहता है कि जो enforcement direct rate यानिके जो ED का IO होत है वो arrest कर सकता है accused को बिना किसी intimation के तो यह statement ठीक हो जाएगी थाड़ कहता है it is the only देखो फिर से only word आ गया कहता है only central investigating agency that does not require permission from the government to summon or prosecute politicians और government officials for inquiry into economic offenses and financial crimes तो यह statement हमारी correct हो जाएगी इसको किसी की भी मतलब permission की जरूरत नहीं होती अगर किसी को summon करना है prosecute करना याद रखना politician के बारे में बात कर रहा है या फिर अगर कोई government officials है तो और यहाँ पर case कब माना जाएगा economic offense होगा या फिर money laundering का case होगा यानि के पैसो से related जब होगा तो यहाँ पर यहाँ पर क्या है correct statement हमारी questions को रखते हैं सो थेंक्यू गाइस